शांताकारं भुजगशयनं पद्मनाभं सुरेशं विश्वाधारं गगनसदृशं मेघवर्णं शुभांगं लक्ष्मीकान्तं कमलनयनं योगिभिर्ध्यानगम्यं वंदे विष्णुं भवभयहरं सर्वलोकैकनाथं। जय श्री राधे कृष्ण। बंधुओं, आप सबका हमारे YouTube channel में बहुत बहुत स्वागत है। बंधुओं, यूं ही ज्ञानवर्धक जानकारियां लेने के लिए हमारे चैनल को Subscribe करें और बेल आइकन दबाएं। आइए आज मैं आपको सुना रही हूँ पापाकुशा एकादशी व्रत कथा। पापाकुशा एकादशी का व्रत हर वर्ष आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की ग्यारस तिथि को आता है। पापाकुशा एकादशी के दिन भगवान पद्मनाभ भगवान विष्णु की भक्ति भाव से पूजा की जाती है। जो भी सच्ची निष्ठा के साथ, नियम के साथ पापाकुशा एकादशी का व्रत करते हैं और कथा श्रवण करते हैं, उनके समस्त पापों का नाश हो जाता है और उन्हें सब प्रकार के सुखों की प्राप्ति होती है, अंत में मोक्ष की प्राप्ति होती है। बंधुओं, पापाकुशा एकादशी के नाम से पता लगता है पापों को समाप्त करने वाली। बंधुओं, हर मनुष्य से जाने अनजाने में पाप होते रहते हैं। जो मनुष्य भी पापाकुशा एकादशी का व्रत कर लेते हैं, उनके सभी पापों का क्षय हो जाता है, अर्थात उनके द्वारा किए हुए पाप समाप्त हो जाते हैं। बंधुओं, इसलिए पापाकुशा एकादशी का व्रत कम से कम एक बार अवश्य करें और यदि हो सके तो हर साल में आने वाली पापाकुशा एकादशी का व्रत अवश्य करें। पापाकुशा एकादशी पाप रूपी हाथी को व्रत के पुण्य रूपी अंकुश से बेधने के कारण ही आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की ekadashi का नाम पापाकुंशा एकादशी पड़ा। इस दिन पद्मनाभ भगवान विष्णु की भक्ति भाव से पूजा करके ब्राह्मणों को उत्तम दान एवं दक्षिणा देनी चाहिए। जनहितकारी निर्माण कार्यों जैसे मंदिर, धर्मशाला, तालाब, प्याऊ, कुएं, बाग आदि बनवाने के कार्य आरंभ करने के लिए पापाकुंशा एकादशी एक उत्तम मुहूर्त है। युधिष्ठिर ने आदर पूर्वक श्री कृष्ण भगवान को नमन करके कहा, हे जनार्दन, आश्विन शुक्ला ekadashi का नाम क्या है? अब आप कृपा करके इसके व्रत की विधि और इसका फल कहिए। भगवान श्री कृष्ण ने कहा, हे युधिष्ठिर, समस्त पापों को नाश करने वाली इस ekadashi का नाम पापाकुंशा एकादशी है। पापाकुंशा एकादशी मनुष्य को विधि पूर्वक भगवान पद्मनाभ की पूजा अवश्य करनी चाहिए। यह ekadashi मनुष्य को मनोवांछित फल देकर स्वर्ग प्राप्त कराने वाली है। मनुष्य को बहुत दिनों तक कठोर तपस्या करने से जो फल मिलता है, वह फल भगवान गरुड़ ध्वज को नमस्कार करने से प्राप्त हो जाता है। जो मनुष्य अज्ञानवश अनेक पाप करते हैं परंतु नित्य हरि को नमस्कार करते हैं, वे नरक में नहीं जाते। विष्णु के नाम के कीर्तन मात्र से संसार के सब तीर्थों के पुण्य का फल मिल जाता है। जो मनुष्य भक्त वत्सल भगवान विष्णु की शरण में जाते हैं, उनको कभी भी यम यातना नहीं भोगनी पड़ती। जो मनुष्य वैष्णव होकर शिव की और शैव होकर विष्णु की निंदा करते हैं, वे अवश्य ही नरकगामी हो जाते हैं। सहस्त्रों वाजपेयी अश्वमेघ यज्ञों से जो फल प्राप्त होता है, वह ekadashi के व्रत के सोलहवें भाग के बराबर भी नहीं होता। संसार में ekadashi vrat के बराबर कोई पुण्य नहीं, परंतु इस पापाकुंशा एकादशी के समान पवित्र तो तीनों ही लोकों में कुछ भी नहीं है। जब तक मनुष्य पद्मनाभ ekadashi का व्रत नहीं करते, तब तक ही उनके शरीर में पाप वास करते हैं। पापाकुंशा एकादशी स्वर्ग, मोक्ष, आरोग्यता, सुंदर स्त्री, अन्न और धन देने वाली है।
papankusha ekadashi vrat के बराबर गंगा, गया, काशी, कुरुक्षेत्र और पुष्कर भी पुण्यवान नहीं है। papankusha ekadashi का व्रत जागरण करने से मनुष्य विष्णु पद को प्राप्त होते हैं। हे राजेंद्र, इस व्रत के करने वाले दस पीढ़ी मातृ पक्ष की, दस पीढ़ी पितृ पक्ष की और दस पीढ़ी मित्र पक्ष का उद्धार कर देते हैं। वे स्वयं भी दिव्य देह धारण कर चतुर्भुज रूप हो पीतांबर पहन हाथ में माला लेकर गरुड़ पर चढ़कर विष्णु लोक को जाते हैं। हे राजन, इस व्रत को करने से पापी मनुष्य भी दुर्गति को प्राप्त ना होकर सद्गति को प्राप्त होते हैं। आश्विन मास के शुक्ल पक्ष की इस papankusha ekadashi का जो व्रत करते हैं वे अंत समय में हरि लोक को प्राप्त होते हैं। समस्त पापों से मुक्त हो जाते हैं। सोना, तिल, भूमि, गो, अन्न, जल, छतरी तथा जूते दान करने से मनुष्य यमराज को नहीं देखता। जो मनुष्य पुण्य कर्म और एकादशियों के व्रत किए बिना जीवन के दिन व्यतीत करता है, वह लुहार की भट्टी की तरह श्वास लेता हुआ भी निर्जीव के समान है। निर्धन मनुष्यों को भी अपनी शक्ति के अनुसार दान करना चाहिए। धन वालों को सरोवर, बाग, धर्मशाला, गो सदन, मकान आदि बनवा कर दान करने चाहिए। ऐसे मनुष्यों को यम का द्वार नहीं देखना पड़ता तथा संसार में दीर्घायु, धनाढ्य, कुलीन और रोग रहित रहते हैं। धर्म से सद्गति और अधर्म से दुर्गति की प्राप्ति होती है, इसमें कोई संदेह नहीं। बोलो श्री विष्णु भगवान की जय। भज मन नारायण नारायण हरि हरि, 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 भज मन नारायण नारायण हरि हरि। भजमन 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 नारायण नारायण।
हरि हरि। भजमन नारायण नारायण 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 हरि हरि। राधे राधे, जय श्री कृष्णा। बंधुओं, यदि आपको हमारी ये कथा पसंद आए तो इसे लाइक करने के साथ साथ शेयर भी अवश्य करें।